आने वाले त्योहार के मौसम में नया हॉंडा अमेज लॉंच होन जा रहा है। ये नया हॉंडा अमेज एक नये प्लाटफॉर्म पार आएगा और नये स्टाइलिंग और और भी अधिक फीचर्स के साथ आएगा। हॉंडा का सबसे चोटा सिडेन अमेज इस साल के अंत में एक पूरा नया मौडल देखेगा। तीसरा जेनरेशन का अमेज दूसरे जेनरेशन के स्थान पर आएगा जो 2018 से मौझूद है जब ये दिवाली 2024 तक बिकने लगेगा। तीसरा जेनरेशन का अमेज सिटी और एलेवेट प्लाटफॉर्म पार आएगा। नए लुक्स और इंटेरियर्स के साथ आएगा। फीचर्स में व्रीधी रहेगी। सोर्सेस के अनुसार सिटी और एलेवेट पार आधारित प्लाटफॉर्म को अगले अमेज पार भी इस्टेमल किया जाएगा। कुछ परिवारतानों के साथ विशेश रूप से अमेज की ओवरॉल लेंथ को चार मिटर के नीचे लाने के लिए सिटी की टू 600 मिलिमिटर्स और एलेवेट की टू 650 मिलिमिटर्स से बहुत चोटा वील बेस। वर्तमान अमेज का वील बेस टू 470 मिलिमिटर्स लामबा है, सिटी से 130 मिलिमिटर्स चोटा। ये हॉन्डा को डू प्लाटफॉर्मन से एक पार लेन में मदद करेगा और स्केल की अर्थीकता को बढ़ाएगा। नए अमेज के डिजाइन के बारे में बहुत कुछ पता नहीं है, लेकिन सोर्सेज के अनुसार हॉन्डा का एंट्री लेवल सिडैन अपने स्टाइलिश डिजाइन क्यूज के साथ आगे बढ़ेगा, जो बड़े हॉन्डा सिडैन्स के साथ साथ बिखते हैं। वास्तव में दूसरे जनरेशन का अमेज का डिजाइन भी उस समय के अकोर्ड से प्रभावित था और तीसरे जनरेशन के मॉडल के लिए भी एक सिमिलर अप्रोच हो सकता है। जा होना संभव है। इसका मतलब ये है कि नया अमेज वर्तमान कार की तरह एक लोन पेट्रॉल एंजिन के साथ ही बेचा जाएगा। जैसा कि हमने पहले रिपोर्ट किया था, हॉन्डा इस साल के दूसरे श्रेणी में नया अमेज लेकर आएगा। ज्यादातर दिवाली 2024 के मौसम के आसपास। जाब लॉंच होगा, नया अमेज आगे भी मारूती डिजायर, कुछ महीनों में एक नया मॉडल आने वाला है। करता हूज होगा। झाल